Hello guys, welcome to my YouTube channel. So आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए स्विंग स्टॉक्स लेके आया हूँ जो आप लोग आने वाले टाइम में आप लोग उसमें ट्रेड ले सकते हो, स्विंग ट्रेड ले सकते हो। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी वैल्यूएबल काफ़ी सारे स्टॉक्स यहाँ पर फाइंड करके रखे हुए। सो वन बाय वन हम लोग इन डिटेल जानेंगे कि हम लोगों का एंट्री लेवल क्या होना चाहिए, एग्जिट लेवल क्या होना चाहिए और हम लोगों को कितने का एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर फर्स्ट स्टॉक को ले लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सूर्या रोशनी एक स्टॉक है हम लोगों के पास, जिसका आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ब्यूटीफुल है। यहाँ पर हम लोगों को ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और हम लोगों का इसके लिए प्लान ये होना चाहिए कि अगर मार्केट इस स्टॉक में अगर अभी यहाँ पर एक पुल बैक आता है, अगर यहाँ कहीं आने के बाद मार्केट यहाँ कहीं आके इस लेवल के आसपास, अगर इस जोन के आसपास अगर रिटेस्ट करता है और उसके बाद फिर से ऊपर जाने लगता है, तो तब हम लोग इसमें यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। और हम लोग इस पे यहाँ पर हम लोग का जो रिस्क रिवॉर्ड रेशो होना चाहिए, यहाँ पर हम लोगों का जो इस स्टॉक पर रिस्क रिवॉर्ड रेशो होना चाहिए वो हम लोगों का अगर हम लोग अज्यूम करते हैं कि सिक्स ट्वेंटी सेवन के आसपास का अगर हम लोग को लेवल मिल जाता है प्रॉपरली पूरा यहाँ पर हम लोग ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि हम लोगों को इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही हम लोगों को हमारा स्टॉक आएगा सिक्स टेन तक, उसके बाद ही ऊपर जाएगा। अगर सिक्स थर्टी से लेके सिक्स थर्टी फाइव के आसपास भी आ जाता है तो भी हम लोगों को काफ़ी अच्छा प्राइस होगा। और अगर आप लोगों को इसके हिसाब से भी अगर एंट्री समझ में नहीं आती, इस अगर आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही होगी, डिफ़िकल्टी भी फेस कर रहे होगे आप लोग अगर एंट्री लेवल फाइंड करने के लिए, सो आप लोग यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का भी आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग ने फिबोनाची लेवल यहाँ पर लगा लिया बॉटम से लेकर टॉप तक, और फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर अपना लेवल यहाँ पर देखेंगे। हम लोगों का जो फाइव ज़ीरो पॉइंट फाइव का लेवल है वो सिक्स सिक्सटी फोर का है, और जो हम लोगों का ज़ीरो पॉइंट सिक्स का है, सिक्स वन का है वो सिक्स ट्वेंटी का है। तो मार अगर ये स्टॉक यहाँ कहीं आ जाता है, यहाँ पर यहाँ पर दोनों में से किसी एक लेवल पे आ जाता है, अगर एक अपने गोल्डन जोन में आ जाता है तो हम लोग यहाँ पर इस पर एंट्री ले लेंगे। और हम लोगों का अगर टारगेट अगर इस पर फाइंड करेंगे हम लोग फिबोनाची एक्सटेंशन यूज़ करके, सो अगर हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग को ईजीली यहाँ पर एट फोर्टी का या फिर आ, हम लोगों को एट हंड्रेड का यहाँ पर इजीली हम लोगों को टारगेट मिल सकता है। आप लोग इस फिबोनाची एक्सटेंशन और फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज़ करके काफ़ी इजीली आप लोग ट्रेड फाइंड कर सकते हैं, entry level and exit level, जो कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में भी आप लोगों को इन डिटेल सारा बताया है, लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को फिर से बता दूंगा। यहाँ पर हम लोगों का फर्स्ट टारगेट होना चाहिए, लास्ट टारगेट होना चाहिए एट थर्टी सेवन। इसके ऊपर अगर मार्केट स्टॉक जाता है तो वेल एंड गुड, लेकिन हम लोग अपना लास्ट जो टारगेट मान के चलेंगे वो एट फोर्टी के आसपास का। उससे पहले भी हम लोग अगर यहाँ पर हम लोगों को सेवन एट्टी का भी अगर यहाँ पर हम लोगों को फिर से टारगेट मिल जाता है सेवन एट्टी फाइव का तक का भी, तो भी हम लोग यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। लेकिन उससे पहले हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोग का जो स्टॉक है वो यहाँ पर हम लोगों का रिटेस्ट करना चाहिए। जब तक वो रिटेस्ट नहीं करेगा तब तक हम लोग यहाँ पर उसमें एंट्री नहीं लेंगे। और इसमें अगर एंट्री लेवल एंट्री अगर एक्टिवेट हो जाती है तभी हम लोग इसको स्टॉक को ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। सो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम लोग का नेक्स्ट स्टॉक जो है सन फार्मा यहाँ पर है। इसमें भी हम लोगों को सिमिलर टाइप का हम लोगों को फिबोनाची रिट्रेसमेंट यूज़ करना है। ये जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आज अगर आप लोग इसके प्रीवियस स्विंग को अगर आप लोग देखोगे तो टॉप टू अगर हम लोग बॉटम यहाँ पर अगर मार्क करते हैं, सो यहाँ पर मार्क करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कितनी ब्यूटीफुली हम लोगों को फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यहाँ पर वर्क देखने मिलता है। यहाँ पर हम लोग गोल्डन जोन के आसपास हम लोगों को स्टॉक आया और यहाँ से आने के बाद कंटिन्यू उसमें जो रैली आई है, अगर हम लोगों को इस रैली को भी अगर इसके बाद भी अगर इस स्टॉक में ट्रेड करना है तो हम लोग को सिमिलर हम लोगों को यहाँ पर पैटर्न का वेट करना पड़ेगा जब तक हम लोगों को फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यहाँ पर पुल बैक देखने ना मिले। और अब अब लेकिन हम लोग जब इसको अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करेंगे तो हम लोगों का जो लोअर स्विंग होगा वो यहाँ से लेकर ये हम लोगों का अपर स्विंग हम लोग इस तरीके से इसको मार्क करेंगे और इसका वेट करेंगे कि अभी हम हम लोगों को ये, ये या तो 0.5 के लेवल पे आ जाए या तो सिक्स ज़ीरो पॉइंट सिक्स वन के लेवल पे आ जाए, उसके बाद ही हम लोग यहाँ पे एंट्री लेंगे। अदरवाइज यहाँ पर ले, एंट्री लेना काफ़ी रिस्की होगा। अब आ, अगर ये नीचे नहीं आता, पुल बैक नहीं लेता या फिर एटलीस्ट इस वाले अपने सपोर्ट जोन पे नहीं आता है तब तक हम लोग इसमें एंट्री नहीं लेंगे, हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। अदरवाइज़ ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है, हम लोग देख सकते हैं लास्ट कुछ दिनों में काफ़ी अच्छा हम लोगों को यहाँ पर रैली देखने मिली है स्टॉक में। सो हम लोग इसको अपने वॉच लिस्ट में रखेंगे। सो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ, इमामी लिमिटेड। <clears throat> सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आ, हम लोगों का जो स्टॉक है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छा आप लोग देख सकते हैं लास्ट तीन दिन में काफ़ी तगड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला है हम लोगों को इस वाले स्टॉक में। और हम लोगों को यहाँ पर जैसे कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर ड्रॉ करके रखा है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोगों का एक ट्रेंड लाइन बन रहा है। और हम जब तक हम लोग इस ट्रेंड लाइन को अगर ये वापस से रिटेस्ट करने नहीं आता है या फिर अदरवाइज हम लोगों का फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से अगर ये sixty sixty zero point six one या फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास नहीं आता तब तक हम लोग इसको यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे। और हम लोगों का जो जोन होगा वो ये होगा, अदर अदरवाइज अगर ये नीचे भी आता है, अगर ज़ीरो पॉइंट सिक्स के सिक्स वन के नीचे भी आता है तो भी हम लोग इसको ट्रेड करेंगे, क्योंकि हम लोगों को इस वाले जो हम लोगों का ट्रेंड लाइन है उसका हम लोगों को यहाँ पर रिटेस्ट चाहिए होगा। अदरवाइज अगर वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स वन के आसपास भी आकर रिवर्स हो जाता है तब भी हम लोग उस पर एंट्री ले लेंगे। अदरवाइज हम लोग यहाँ पर वेट करेंगे कि हम लोगों का जो हम लोगों का ट्रेंड लाइन है उस पर आकर वो रिटेस्ट करे। तो ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है, इसको आप लोग अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। हम लोगों का टारगेट मैं यहाँ पर रफली यहाँ पर अपना टारगेट यहाँ पर मैं मार्क करूँगा फाइव सिक्सटी के आसपास हम लोग यहाँ पर अपना टारगेट बुक कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों का जो प्रीवियस हाई होता है उससे थोड़ा अगर हम लोग नीचे का टारगेट रखेंगे तो हम लोगों के लिए काफ़ी सेफ प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगी उसके लिए। अगर आप लोग रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी देखोगे तो हम लोगों को स्टॉप लॉस इस वाले स्विंग के नीचे ही रखना होगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोगों का काफ़ी अच्छा एक सपोर्ट भी है। आप लोग देखोगे तो यहाँ पर ट्रायंगल काफ़ी अच्छा हम लोग को फॉर्म होते हुए दिख रहा है। सो उस strangle के ब्रेकआउट पे हम लोग यहाँ पर काफ़ी इजीली हम लोग यहाँ पर एंट्री अपनी बना सकते हैं, अपनी एंट्री ले सकते हैं। और हम लोग इस पर और हम लोग इस पर अगर टारगेट अगर परसेंटेज की बात करें तो 14-15 परसेंट ईजिली हम लोगों को इस स्टॉक पे मिल सकता है। सो, चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं Tata Motors Limited. So Tata motor limited में भी हम लोगों को काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिल रही है लास्ट कुछ दिनों में, तो हम लोग इसका भी पुल बैक का वेट करेंगे। सेम काइंड ऑफ सिनेरियो हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट करेंगे, इस गोल्डन जोन पे आने के बाद ही हम लोग यहाँ पर एंट्री लेंगे, अदरवाइज इसको भी इग्नोर करेंगे। सो, मैं आप लोगों को काफ़ी क्विकली इसके लिए बता रहा हूँ क्योंकि हम लोगों के पास काफ़ी सारे स्टॉक्स है, आप लोग देख सकते हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम लोगों के पास नाइनटीन ट्वेंटी स्टॉक्स है, जो कि मैं अगर इन डिटेल आप लोगों को हर एक स्टॉक के ऊपर अगर इन डिटेल जाऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएंगी। तो मैं आप लोगों को एकदम ब्रीफ में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। I hope आप लोगों को आ, मेरी बातों को समझ में आ रही होगी। अगर आप लोगों को कुछ भी इसमें कंफ्यूजन होता है या एंट्री एग्जिट में अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को बता दूंगा। सो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट स्टॉक जो है हम लोगों का ग्रीन पैनल इंडस्ट्रीज़। तो इसमें हम लोग देख सकते हैं कि हम लोगों को यहाँ पर एक हम लोगों का सपोर्ट रेजिस्टेंस का हम लोगों को यहाँ पर ब्रेकआउट मिला है। आप लोग देख सकते हैं हम लोगों का अगर स्टॉक देखोगे आप लोग तो हम लोगों का जो रैली है वो रैली हम लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिली है थ्री ट्वेंटी टू से, और हम लोगों का स्टॉक ने हाई मारा है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फोर फोर्टी के आसपास का। तो हम लोग अगर इसको अगर अभी ट्रेड करना है तो हम लोगों के पास दो ऑप्शन है, या तो हम लोगों को इसके रिटेस्ट का वेट करना पड़ेगा, इसके बाद हम लोग इस पर एंट्री ले सकते हैं। अदरवाइज फिबोनाची रिट्रेसमेंट को हम लोग इसको लो, लोअर स्विंग हम लोग इसको इस वाले स्विंग को हम लोग यहाँ पर मेजर करेंगे, इस वाले स्विंग से हम लोग इसको मेजर करेंगे, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं एक हम लोगों को यहाँ पर डाउन साइड में यहाँ पर स्पाइक मिली थी, इसके लिए हम लोग इस वाले स्विंग लोग से हम लोग मार्क करेंगे और उसके बाद हम लोग यहाँ पर वेट करेंगे। आप लोग देख सकते हैं six percent zero point six percent भी हम लोगों का सिक्स वन परसेंट यही यही इसी सपोर्ट के आसपास हो रहा है। तो अगर इस सपोर्ट के ऊपर या सपोर्ट के आसपास भी अगर आके जाता है तो हम लोग यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं, को, कोई इशू नहीं है। आ, कभी भी हम लोगों को एक चीज़ याद रखनी पड़ेगी कि सपोर्ट या रेजिस्टेंस एक लाइन का नहीं होता, एक जोन का होता है। वो उस जोन के आसपास भी अगर मार्केट आ जाता है और रिवर्स हो जाता है या स्टॉक आके रिवर्स होता है तो हम लोग उसको गुड सपोर्ट या गुड रेजिस्टेंस हम लोग कंसिडर कर सकते हैं और उस पर एंट्री लेवल हम लोग यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। सोना बी एल डब्ल्यू में हम लोग यहाँ पर देखेंगे, इसमें भी हम लोगों का सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न है। हम लोगों का यहाँ पर ब्रेकआउट ऑलरेडी मिल चुका है अपने ट्रेंड लाइन का लगा, लेकिन आप लोगों को अगर एंट्री लेवल समझ में नहीं आ रही होगी तो आप लोग फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यहाँ पर आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और हम लोगों का जो एंट्री लेवल, लेवल बनेगा वो इसी के आसपास फाइव नाइन्टी फोर के आसपास बनेगा। अगर उससे भी नीचे भी अगर कहीं पर इसके फाइव सेवेंटी के आसपास भी आ गया तब भी हम लोग इसमें एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि वो हम लोगों का एंट्री फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से होगा। और आप लोग देखोगे तो ये भी है, मैंने बहुत रफली मार्क किया है। अगर आप लोग देखो तो एग्जैक्टली हम लोगों का <clears throat> जो जोन बन रहा है वो 0.61 का जो जोन है वो हम लोगों का इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही हम लोगों का बन रहा है। सो हम लोगों के लिए काफ़ी अच्छा ये इंडिकेशन है कि हम लोगों को काफ़ी अच्छा यहाँ पे पैटर्न देखने में मिल रहा है, इसके ऊपर हम लोग इजीली ट्रेड कर सकते हैं। सो हम लोगों का जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है टाटा कैम। टाटा कैम में भी हम लोगों को सिमिलर काइंड ऑफ स्टोरी देखने मिल रही है इसे हम लोगों को। लेकिन यहाँ पर जो आप लोग टाटा कैम को देख रहे हैं, आप लोग हम लोगों को यहाँ पर काफ़ी एक बड़े टाइम फ्रेम में अगर आप लोग इसको वन वीक के टाइम फ्रेम में भी अगर आप लोग देखोगे तो भी हम लोगों को यहाँ पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक ब्रेकआउट देखने मिल रहा है। आप लोग देख सकते हैं ट्रेंड लाइन का काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट है। यहाँ पर अगर आप लोग इस वाले स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए रखोगे तब भी आप लोगों को अच्छे रिटर्न देखने मिलेंगे। लेकिन मैं अभी यहाँ पर वेट करूँगा कि यह ये फिर से इस लेवल के आसपास कहीं पर आया है, उसके बाद मैं यहाँ पर इसको एंट्री लूँगा। अभी हम लोगों का जो प्राइस चल रहा है वो है वन थाउजेंड वन हंड्रेड एंड सेवनटीन के आसपास का, लेकिन मैं वेट करूंगा कि ये वन थाउजेंड सेवेंटी के आसपास आए, उसके बाद मैं यहाँ पर इसको एंट्री लूँगा। और मेरा टारगेट थोड़ा बड़ा होगा, प्रीवियस स्विंग हाई से भी मेरा यहाँ पर टारगेट बड़ा होगा, क्योंकि मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए रखना पसंद करूँगा। ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है, ये हम लोगों को सिर्फ स्विंग में ही नहीं, हम लोगों को लॉन्ग टर्म में भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिटर्न दे सकते हैं। हम लोग यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे, क्योंकि हम लोगों का आप लोगों को पता है कि अभी मार्केट काफ़ी बुलिश है। और मैं पर्सनली ये बिलीव करता हूँ कि नेक्स्ट हम लोगों का जो अप्रैल में इलेक्शन होने वाले हैं, वो इलेक्शन के बाद तक भी मार्केट बुलिश होगा। उसके बाद अगर मार्केट में कोई करेक्शन आता है तब वो बात की बात है, लेकिन फिलहाल तो मैं मार्केट को लेकर काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ। सो आप लोग इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी ये स्टॉक को रख सकते हो। सो हम लोगों का नेक्स्ट स्टॉक है वो है, यहाँ पर हम लोगों का जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है टोरेंट पावर। टोरेंट पावर में ऑलरेडी हम लोग आप, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों की एंट्री जो है वो ऑलरेडी यहाँ पर एक्टिव हो चुकी है। हम लोग यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में जाएंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हम लोगों को टोरेंट एनर्जी टो, टोरेंट पावर में ऑलरेडी हम लोगों का यहाँ पर एंट्री एक्टिव हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोगों का लो बना था, उसके बाद मार्केट ऊपर गया है, स्टॉक ऊपर गया है, लेकिन ज़्यादा ऊपर नहीं गया। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोगों का एट एटी सिक्स का एंट्री बनता था और हम लोगों का जो अभी स्टॉक चल रहा है वो नाइन फोर्टी टू चल रहा है, नाइन फोर्टी टू का प्राइस चल रहा है स्टॉक का। और इसमें जो इस स्टॉक की पोटेंशियल है वो मुझे लगता है कि अगर हम लोग यहाँ पर भी एंट्री ले लेते हैं, अगर हम लोग इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा लेते हैं तो हम लोगों का जो टारगेट होना चाहिए वो ट्वेल्व परसेंट का ईजिली हम लोग को टारगेट मिल जाएगा। फिर भी हम लोग को one is to four nine का यहाँ पर रिस्क और रेशो मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा स्टॉक है मेरे हिसाब से ये इस, इस वाले पैटर्न को हम लोगों को ट्रेड करना चाहिए, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं प्रीवियसली भी हम लोगों को यहाँ पर काफ़ी अच्छा एक पुल बैक के बाद काफ़ी अच्छा रैली देखने के लिए मिला था। उसके बाद फिर से अभी यहाँ पर पुल बैक देखने मिल रहा है और फिर से हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम लोग को रैली देखने मिले। तो ये सारे पैटर्न जो है ये बुलिश पैटर्न है, आप लोगों को आप लोग कोई भी स्टॉक उठा लो मार्केट में से, कोई भी स्टॉक में आप लोग एनालाइज कर लो, आप लोगों को सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न देखने मिलेगा, क्योंकि अब मार्केट इतना ज़्यादा बुलिश है कि मार्केट एक रैली दे, स्टॉक एक रैली देगा। रैली देने के बाद सीधा सीधा ऊपर नहीं जाएगा, अगर सीधा सीधा ऊपर जाएगा तो उसमें कभी भी करेक्शन आने का डर रहेगा। तो हम लोग ऐसे ही स्टॉक को ट्रेड करते हैं, टारगेट करते हैं जिसमें हम लोगों को ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट देखने को मिले या पुल बैक देखने को मिले, क्योंकि उससे पहले अगर हम लोग उसमें एंट्री ले लेंगे सिर्फ ब्रेकआउट पर तो हम लोगों का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि हम लोगों को नीचे आके एवरेज करना पड़े या फिर हम लोगों का स्टॉप लॉस हिट हो जाए पुल बैक में। सो हम लोग ऐसे स्टॉक फाइंड करते हैं जिसमें हम लोगों को पुल बैक ऑलरेडी मिल जाए, उसके बाद फिर से जब रैली देखने लगे तब हम लोग उसमें एंट्री ले ले। सो हम लोगों के सारे इसी बेस पे स्टॉक्स हम लोग यहाँ पर फाइंड करते हैं। <coughs> सॉरी, सो हम लोग यहाँ पर सारे स्टॉक उसी बेस पे फाइंड करते हैं और उसी एक सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न पे हम लोग ट्रेड करते हैं जिसकी एक्यूरेसी थोड़ी हाई है। अगर आप लोग बाकी सारे पैटर्न्स को अगर कंपेयर करोगे फिबोनाची के हिसाब से तो आप लोगों को फिबोनाची रिट्रेसमेंट में के हिसाब से अगर आप लोग ट्रेड करोगे तो उसमें आप लोगों को ज़्यादा एक्यूरेसी मिलेगी। सो चलिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। तो हम लोग का नेक्स्ट स्टॉक है हिंदुस्तान कॉपर। सो इसमें भी हम लोग ने सेम काइंड ऑफ पैटर्न यहाँ पर फाइंड किया है, लेकिन इसमें अभी तक पुल बैक आया नहीं। हम लोग यहाँ पर वेट करेंगे कि यहाँ पर पुल बैक आए। यहाँ पर एटलीस्ट हम लोगों को यहाँ पर पुल बैक चाहिए होगा 208 के आसपास का, अदरवाइज हम लोग इस स्टॉक को इग्नोर करेंगे। काफ़ी ज़्यादा बुलिश आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा मार्केट ये स्टॉक ऊपर जा चुका है। तो अगर ये नीचे नहीं आता है, अब थोड़ा अगर पुल बैक नहीं लेता तो हम लोग इसको इग्नोर कर सकते हैं। सो हम लोगों का नेक्स्ट स्टॉक है एन सी एल इंडिया लिमिटेड। इसमें भी हम लोग का सेम पैटर्न है। ऑलरेडी यहाँ पर इतनी बड़ी रैली आ चुकी है, हम लोग वेट करेंगे कि यहाँ पर इसका 192 के आसपास का इसका प्राइस है, अदरवाइज हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। और हम लोग का नेक्स्ट स्टॉक है वो है भारत डायनामिक्स लिमिटेड। सो ये जितने भी स्टॉक्स है आप लोग देख सकते हैं सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न के स्टॉक्स है। यहाँ पर हम लोग यहाँ पर पुल बैक का वेट करना है। uh, और मैं आप लोगों को 20 स्टॉक्स बता रहा हूँ, इसका यह मतलब नहीं है कि 20 के 20 स्टॉक्स में आप लोगों को एंट्री लेनी है और 20 के 20 स्टॉक्स में आप लोगों की एंट्री एक्टिवेट होगी। हम लोग ऐसे स्टॉक्स फाइंड कर रहे हैं जिसकी प्रोबेबिलिटी हाई है, जिसके हम लोगों को रिटर्न्स के चांसेस हाई है और जिसमें हम लोगों को पुल बैक के बाद हम लोगों को एंट्री लेनी है और उससे पहले हम लोगों को एंट्री नहीं लेनी है, अदरवाइज आप लोगों का स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। सो एंट्री लेने के लिए आप लोग ज़्यादा ग्रीडी होकर एंट्री मत लीजिए कि स्टॉक ऊपर जा रहा है तो हम लोग एंट्री लेंगे। इसमें आप लोगों को पहले स्टॉक को देखना पड़ेगा, पुल बैक को चेक करना पड़ेगा कि पुल बैक कहाँ आ रहा है कहाँ नहीं। अगर वो फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से ठीक है, अगर वो पैटर्न के हिसाब से ठीक है, अगर वो ब्रेकआउट के हिसाब से ठीक है, उसके बाद अगर आप लोगों को रिटेस्ट देखने मिलता है उसके बाद ही आप लोग उस पर एंट्री लीजिए, अदरवाइज आप लोग स्टॉक को इग्नोर कर सकते हैं। Stock market में काफ़ी पाँच हज़ार से ज़्यादा स्टॉक से आप लोगों को कोई ना कोई अच्छा स्टॉक मिल जाएगा। मार्केट टोटली बुलिश है, आप लोगों को यहाँ पर कोई भी स्टॉक ढूंढने में डिफिकल्टी नहीं होगी। बस आप लोगों को आ, सही एंट्री और सही एग्जिट का आप लोगों को प्लान करना पड़ेगा, अदरवाइज बुलिश मार्केट में भी आप लोग पैसा नहीं कमा पाओगे। सो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। सो आप लोग देख सकते हैं ये सेंचुरी प्ले लिमिटेड।
तो आप लोग देख सकते हैं इसमें ऑलरेडी एंट्री एक्टिव हो चुकी है और हम लोग ने इसमें एंट्री ऑलरेडी ले भी लिया है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम लोगों को काफ़ी अच्छा यहाँ पर पैटर्न देखने को मिला। यहाँ पर हम लोगों ने फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यहाँ से सिक्स थर्टी वन से लेकर स्विंग लो से लेकर हम लोगों का जो इसका स्विंग हाई बना था वो हम लोगों का एट फिफ्टी टू के आसपास का बना था और हम लोगों को यहाँ पर पुल बैक देखने के लिए मिला। यहाँ पर पुल बैक देखने को मिला, यहाँ पर एंट्री हम लोगों की एक्टिव हो गई और हम लोग ने उसके बाद उसको जब मार्केट ऊपर जाने लगा, स्टॉक ऊपर जाने लगा, उसके बाद हम लोग ने यहाँ पर सेवन सिक्स सेवन सेवेंटी सिक्स में हम लोग ने यहाँ पर उसको बाई किया और हम लोगों का आप लोग यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं। हम लोग ने, हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, यहाँ पर फोर्टीन परसेंट का एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अदरवाइज हम लोग यहाँ पर टेन परसेंट अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर टेन परसेंट या एट परसेंट भी अगर आप लोग पकड़ के चलते हो तो क्योंकि आप लोगों को हर स्टॉक में टेन परसेंट फिफ्टीन परसेंट नहीं मिलेगा, कोई कोई स्टॉक में आप लोगों को टेन परसेंट से कम भी मिल से देखने को मिल सकता है, कोई कोई आप लोगों को स्टॉप लॉस भी हिट करा देंगे। तो आप लोगों को इसके लिए अपना जो कैपिटल है वो अलग अलग स्टॉक में आप लोगों को डिवाइड करके इन्वेस्ट करना पड़ेगा। सो हम लोगों का जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है Aptus value S H S G Fin limited. So इसमें भी हम लोग सिमिलर यहाँ पर अभी वेट करेंगे इसके पुल बैक का, लेकिन अगर आप लोग एक्चुअली देखोगे तो इसमें ऑलरेडी पुल बैक आ चुका है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों का ये कितना बड़ा हम लोगों का बुलिश का साइन है स्टॉक में। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इसका जो इसका जो बॉडी है वो बॉडी कितना छोटा है और उसको डाउन साइड में कितना बड़ा विक बना हुआ है जो हम लोगों को यहाँ पर शो कर रहा है कि इसमें कितनी अभी भी बुलिशनेस है स्टॉक में। और उसके बाद नेक्स्ट डे आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों को कितनी बड़ी यहाँ पर ग्रीन कैंडल देखने को मिली। और हो सकता है कि आगे रैली इसको कंटिन्यू करे, तो आप लोग अगर इस स्टॉक में अगर आप लोग एंट्री कर चुके तो वेल एंड गुड, अदरवाइज आप लोग इग्नोर कर सकते हो क्योंकि ऑलरेडी इसकी एंट्री एक्टिवेट हो चुकी है और उसके बाद में स्टॉक काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा चुका है। सो, जो हम लोगों का नेक्स्ट स्टॉक है वो है मैंगलोर रेफ एंड पेट। सो इसमें भी हम लोगों को सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न है। यहाँ पर हम लोगों को फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज़ करना है और हम लोगों को वेट करना है कि इसका पुल बैक हम लोगों को कहाँ तक मिलता है और उसके बाद हम लोग उसमें कौन सा पैटर्न बनता है, या तो फिर अगर पैटर्न नहीं बन रहा है तो हम लोग उसमें पुल बैक पे ही यहाँ पर यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं वन फोर्टीन के आसपास, या तो फिर हम लोग वन एट के आसपास के आने का वेट करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है कैस्ट्रॉल इंडिया। कैस्ट्रॉल इंडिया आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बुलिश है यहाँ पर, काफ़ी अच्छा हम लोगों को ब्रेकआउट के बाद आप लोग देख सकते हैं ब्रेकआउट भी है एक रेजिस्टेंस का, और उसके बाद अभी ये कंटिन्यू ऊपर जा रहा है तो हम लोग इसको पुल बैक लेने का वेट करेंगे। तो हम लोग का पुल बैक और जो रेजिस्टेंस जो हम लोग का सपोर्ट है वो सेम जगह पर है। अगर यहाँ पर इस जोन पे आता है ये स्टॉक तभी हम लोग इसको यहाँ पर ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम लोग इग्नोर करेंगे। काफ़ी अच्छा बुलिश स्टॉक है, आप लोग देख सकते हैं पैटर्न भी काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट वाला पैटर्न बना रहा है ये वाला स्टॉक। सो हम लोग इसमें यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। हम लोगों का जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है हिमाद्री स्पेशलिटी।
सो, यहाँ पर भी हम लोगों का सिमिलर पैटर्न है। आ, लेकिन अब अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो हम लोग यहाँ पर फिबोनाची का यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो हम लोगों को यहाँ पर पैटर्न ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस तरीके का चैनल हम लोगों को यहाँ पर ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा है। और अभी हम लोग अगर जो कुछ ट्रेडर्स यहाँ पर भी एंट्री ले लेंगे, यहीं पर ऑलरेडी आज या फिर कल एंट्री ले लेंगे, या तो फिर कोई जो ज़्यादा सेफ ट्रेडर हो गए वो यहाँ पर इसका रिटेस्ट का वेट करेंगे, उसके बाद एंट्री लेंगे। तो दोनों भी के हिसाब से भी सही है, आप लोगों को अपना स्टॉप लॉस उसके अपने एंट्री के हिसाब से बनाना पड़ेगा। लेकिन जो लोग यहाँ पर रिटेस्ट से पहले यहाँ पर एंट्री ले लेंगे उन लोगों के लिए रिस्क थोड़ा बढ़ जाएगा कि कहीं पुल बैक में उन लोगों को स्टॉप लॉस ना कट जाए। और जो पुल बैक के बाद वेट करेंगे उसके बाद उन लोगों को एक एक्स्ट्रा एडवांटेज ये मिलेगा कि उन लोगों को प्राइस एवरेज भी काफ़ी कम में मिलेगा और जो उन लोगों का स्टॉप लॉस होगा वो भी इसके नीचे होगा। सो उसकी वजह से आप लोग काफ़ी सेफ साइड पे रहोगे अगर आप लोग पुल बैक का वेट करोगे तो, अदरवाइज आप लोगों के लिए थोड़ा रिस्क बढ़ सकता है। सो, जो हम लोगों का नेक्स्ट स्टॉक है वो है टेनला प्लेटफॉर्म लिमिटेड। सो इसमें भी हम लोगों को यहाँ पर ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा है। आप लोग देख सकते हैं ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर रिटर्न्स भी ऑलरेडी ये स्टॉक कर चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग इस वाले कैंडल पे 1013 यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर रिटर्न्स कर चुका है। अगर आप लोग इसमें भी अगर कल भी एंट्री ले सकते हो यहाँ पर, तो यहाँ पर प्राइस काफ़ी कुछ ज़्यादा ऊपर गया नहीं है। इस वाले स्टॉक पे भी आप लोग एंट्री ले सकते हो। यहाँ पर अभी भी एक स्टॉक इस जोन में फंसा हुआ है, इस फर्स्ट जोन में भी आप लोग एंट्री ले सकते हो। ऑलरेडी ब्रेकआउट दे चुका है ये वाला स्टॉक और इसके ऊपर जाने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। सो यहाँ पर हम लोगों का जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है आर सिस्टम इंटरनेट। सो इसमें भी हम लोग यहाँ पर पुल बैक का वेट करेंगे। अगर ये पुल बैक हम लोग यहाँ पर इस जोन के आसपास आता है तो हम लोग यहाँ पर एंट्री लेंगे, अदरवाइज हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। सो नेक्स्ट जो हम लोगों का है वो है housing and urban. So housing and urban में अगर आप लोग प्रीवियस पैटर्न को अगर देखोगे तो अगर आप लोग प्रीवियस पैटर्न को देखोगे तो हम लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग इस वाले अगर स्विंग लो से अगर हम लोग इस स्विंग हाई को इस तरीके से मार्क करते हैं तो हम लोगों का जो प्रॉपर हम लोगों का एंट्री लेवल बना था यहाँ पर, यहाँ पर एंट्री बनने के बाद आप लोग देख सकते हैं स्टॉक का प्राइस सौ रुपये, यहाँ पर हम लोगों का जो प्राइस बना था वो हम लोगों का 97 का लो बना था। और उसके बाद आप लोग प्राइस देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोगों का जो हाई बनाया है मार्केट स्टॉक ने वो है 136। और हम लोग अभी भी सेम पैटर्न का यहाँ पर बनने का वेट करेंगे, लेकिन हम लोग जो फिबोनाची रिट्रेसमेंट को है यहाँ पर अलग तरीके से यूज़ करेंगे। अब हम लोग का स्विंग लो और स्विंग हाई इसी तरीके का यहाँ पर बनेगा और हम लोग जो यहाँ पर पुल बैक का वेट करेंगे वो हम लोगों का होगा आ, हंड्रेड एंड ट्वेल्व के आसपास या फिर हंड्रेड एंड टेन के आसपास का हम लोग यहाँ पर पुल बैक बनेगा। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि जब भी मार्केट बुलिश इतना होता है, जब स्टॉक्स इतने बुलिश होते हैं, तो हम लोगों को एवरी पुल बैक पे एंट्री करनी है, ना कि हम लोगों को एवरी हाई पे एंट्री करनी है। और ये जितने भी सारे स्टॉक्स हैं मैंने उसी बेसिस पे बनाए हैं और उसी पैटर्न को फॉलो करने के लिए बनाए हैं। आप लोगों को भी अगर इस मार्केट में अगर पैसा बनाना है तो आप लोगों को भी पुल बैक्स पे यहाँ पर एंट्री करना पड़ेगा, अदरवाइज़ आप लोग यहाँ पर स्टॉप लॉस आप लोगों का हिट हो सकता है, आप लोगों को लॉस हो सकता है। सो, जो हम लोगों का लास्ट स्टॉक है वो है oil India limited. So oil India limited में हम लोगों का सेम स्टॉक यहाँ पर पैटर्न है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर वेट करेंगे हम लोग। अदरवाइज अगर ये यहीं से ऊपर चला जाता है या फिर इसी जोन में कंसोलिडेट करता है तो हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। सो, अगर आज की वीडियो आप लोगों को यूज़फुल लगी हो या आप लोगों ने कुछ नया सीखा हो, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए हो तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के लिए शेयर कीजिए और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thanks for watching.